अगर आपके फ़ोन में भी बार बार नेट खत्म हो जाता है, जो डाटा एमबी है वो जल्दी खत्म हो जाता है, तो उसका रीज़न क्या है और उसको जल्दी एमबी खत्म होने से कैसे रोक सकते हो, आज मैं आपको इस वीडियो में कुछ ऐसे सेटिंग बताऊंगा। तो इस वीडियो को आप ध्यान से देखना शुरू से लेकर लास्ट तक। अगर आप चाहते हो कि आपका एमबी कम खर्चा हो तो ये वीडियो आपको बहुत ही हेल्प होगा। तो ये वीडियो ध्यान से देखना बिना टाइम वेस्ट के शुरू से लेकर लास्ट तक। तो दोस्तों आपको फिर से स्वागत करता हूं आपका ही चैनल apps update में। दोस्तों मैं हूं आपका दोस्त आपका भाई आसिफ। तो बिना टाइम वेस्ट के चलो देखते हैं, let's get started.
तो क्या आपका भी internet jaldi khatam ho jata hai? कुछ यूज़ करते हो, यूज़ करने के बाद ही आपके पास एसएमएस आ जाता है कि आपने 90% यूज़ कर लिया। तो अगर आपके साथ भी यही हो रहा है तो आप आपके internet को कैसे बचा सकते हो, एमबी को कैसे बचा सकते हो, आज मैं आपको ऐसे छः सेटिंग बताऊंगा और ये छः सेटिंग आपको बहुत ही इंपॉर्टेंट होगा आपके लाइफ में। तो दोस्तों सबसे पहला सेटिंग जो आपको मैं बताता हूँ, किसी किसी फ़ोन में फाइव जी इनेबल है, किसी किसी फ़ोन में फोर जी है। अगर आपने फाइव जी इनेबल नहीं किया तो आपका तो जितना रोज़ का एमबी मिलता है डेढ़ जी बी या टू जी बी खत्म हो गई। अगर आपने फाइव जी इनेबल कर दिया तो अनलिमिटेड नेट मिल रहा है, जियो बोलो या एयरटेल बोलो, किसी भी सिम में फाइव जी अनलिमिटेड नेट दे रहा है। अगर आपका फाइव जी अनलिमिटेड नहीं है, फोर जी है, तो उस टाइम आपका internet jaldi khatam ho jata hai. तो इसके लिए प-, ऐसे छः सेटिंग, जो पहला सेटिंग है वो है दोस्तों आपके फ़ोन में ही होगा। जैसे यहाँ पे आपके फ़ोन में आते हो, एक गूगल करके फोल्डर यहाँ पे होता है और गूगल करके जो फोल्डर है ना, इसी फोल्डर पे एक फ़ोटोज़ करके ऐप, ऐप है, जिस ऐप की मदद से आपका जो फोटो है ना वो ऑटोमेटिकली बैकग्राउंड में डाउनलोड होते रहते हैं, जिसकी वजह से आपका एमबी इतना जल्दी खर्चा हो जाता है आपको पता ही नहीं चलता है। तो ये बहुत ही ज़रूरी है। तो आपको करना क्या होगा, इसी गूगल फोटोज़ जो ऐप है, ये पहला सेटिंग है, इसी गूगल फोटोज़ ऐप पे आके आपका यहाँ पे प्रोफाइल दिखेगा, प्रोफाइल पे क्लिक करना होगा। कर देने के बाद यहाँ पे देखना फोटोज़ सेटिंग आएगा। ये देखो यहाँ पे जैसे क्लिक करोगे, क्लिक करने के साथ साथ यहाँ पे फोटो सेटिंग में आपको क्लिक कर देना होगा। जैसे फोटो सेटिंग में दोस्तों आप क्लिक कर दोगे, क्लिक कर देने के बाद बैकअप नोटिफिकेशन इस तरह से बहुत सेटिंग आएगा, तो आपको बैकअप का ऑप्शन में क्लिक कर देना होगा। क्लिक कर देने के साथ साथ नीचे देख पा रहे हो यहाँ पे बैकअप क्वालिटी और यहाँ पे mobile data यूजेस, यहाँ पे mobile data यूजेस में आपको क्लिक कर देना है, बहुत ही ज़रूरी है। तो आपको यहाँ पे क्या रहता है, अनलिमिटेड रहता है, आपका अनलिमिटेड रहता है, तो आपको अनलिमिटेड रहता है, इसीलिए आपका जितना मर्जी उतना आपका मोबाइल से क्या होता है, फोटो वीडियो ऑटोमेटिकली update हो जाता है, जिसकी वजह से आपका एमबी जल्दी ख़त्म होता है। तो आपको ये अनलिमिटेड को हटा के थर्टी एमबी तक रख देना है। मैंने ऑलरेडी पहले से ही थर्टी एमबी रखा है, तो आपको भी ये बहुत ही ज़रूरी सेटिंग है। अगर आपने गूगल फोटोज़ में आ, ये ऑटोमेटिकली update करके रखा है, बैकअप करके ऑन करके रखा है, तो ये हो गई, ये हो गया पहला सेटिंग। अभी जो दूसरा सेटिंग है दोस्तों, ये बहुत ही ज़रूरी सेटिंग है।
तो दूसरा सेटिंग होता क्या है, जो भी ऐप्स होता है, जो भी वीडियो होता है, फोटो होता है, जो व्हाट्सएप में कोई आपको भेजता है, ऑटोमेटिकली डाउनलोड हो जाता है और ऑटोमेटिकली डाउनलोड हो जाने के बाद ऑटोमेटिकली बैकअप होते रहते हैं। तो ये बहुत ही ज़रूरी सेटिंग है। जो आपका व्हाट्सअप है, व्हाट्सअप पे आना है। आपने शायद ऐसा कोई ग्रुप है या ऐसे कोई आपको बार बार फोटो वीडियो, इतना लंबा लंबा फोटो वीडियो भेज रहा है, वीडियो ऑटोमेटिकली डाउनलोड हो रहा है, जिसकी वजह से आपका फ़ोन में स्टोरेज भी फुल हो रहा है, उसके साथ साथ आपका जो MB है, जो गूगल फोटोस ऐप में बैकअप हो रहा है, उसमें भी बैकअप हो रहा है, आपका MB भी जा रहा है। तो यहाँ पे आपको व्हाट्सअप पे यहाँ पे आके दूसरा सेटिंग बंद कर देना है। सिंपली थ्री फुल स्टॉप पे क्लिक करना है, फिर सेटिंग में जाना है। सेटिंग में जाने के बाद स्टोरेज एंड डाटा मिलेगा आपको, आपके व्हाट्सएप में स्टोरेज एंड डाटा पे क्लिक कर देना है। उसके बाद आता है मीडिया ऑटो डाउनलोड, ये एक सेटिंग मिल जाएगा और यहाँ पे आपको दिखेगा when using mobile data, तो मैंने ये ऑलरेडी बंद करके रखा है, तो आपको इस तरफ से ये टिक रहेगा, आपका ये इस तरफ से रहेगा, तो आपको ये जो टिक होगा ये अनटिक कर देना होगा, इस तरफ से हटा लेना है, हटा के आपको यहाँ पे ओके कर देना है। ये बहुत ही ज़रूरी सेटिंग है, ठीक है। When using mobile data ये सारा का सारा हटा के ओके कर देना है। इसके बाद क्या होगा, आपका व्हाट्सअप में आपके कोई ऐसे ग्रुप है या जो भी बंदा है बंदी है जो आपको फोटो वीडियो लंबा लंबा भेजता है, तो ऑटोमेटिकली डाउनलोड नहीं होगा। जो कोई भी फोटो हो या वीडियो हो उसको भेजेगा, आपको आपको खुद से डाउनलोड करना होगा, तब जाके डाउनलोड होगा। तो इसका मतलब है आपका गैलरी पे भी डाउनलोड नहीं होगा और उसके बाद आपके गूगल फोटोज़ में भी ये ऑटोमेटिकली बैकअप नहीं होगा। मतलब एक गोली से दो शिकार हो गया, आपका MB भी बच गया। ये हो गया दूसरा सेटिंग। अभी जो तीसरा सेटिंग है वो दोस्तों आपका यूट्यूब में, यूट्यूब की वजह से आपका, आपको शायद नहीं पता कि यूट्यूब में आप कोई ऐसे ऐसे वीडियो देखते रहते हो जो बैकग्राउंड में ऑटोमेटिकली वीडियो डाउनलोड होते रहते हैं, वो होते हैं स्मार्ट डाउनलोड। तो यूट्यूब में आके आपको एक सेटिंग करना है, ये है तीसरा सेटिंग। आपको सिंपली आपका जो लोगो है, प्रोफाइल है, प्रोफाइल पे क्लिक करना होगा। उसके बाद यहाँ पे दिखेगा सेटिंग, ये सेटिंग में आपको क्लिक करना होगा। जैसे सेटिंग में क्लिक कर देते हो, सेटिंग में क्लिक कर देने के साथ साथ इस तरह का सेटिंग आएगा, जैसे कि देख पा रहे हो वीडियो क्वालिटी प्रेफरेंस, उसके बाद डाउनलोड्स। तो आपको इसी डाउनलोड्स पे क्लिक करना होगा। उसके बाद डाउनलोड्स पे क्लिक कर देने के बाद यहाँ पे डाउनलोड रिकमेंडेड डाउनलोड जो है यहाँ पे देख पा रहे हो, ये रिकमेंडेड डाउनलोड जो है इसको बंद कर देना है आपको। ये रिकमेंडेड डाउनलोड बंद नहीं करोगे तो ऑटोमेटिकली कभी-कभी क्या होता है, जो रिकमेंड करते हैं जो वीडियो, वो कभी-कभार एक क्लिक लगता है, नहीं तो कभी-कभी ऑटोमेटिकली डाउनलोड होते रहते हैं और वो 100 एम बी, डेढ़ सौ एम बी, दो सौ एम बी ऐसे ही डाउनलोड हो जाता है। तो इसके लिए ये रिकमेंडेड डाउनलोड आपको बंद कर देना है। उसके बाद देखना जो आप YouTube में वीडियो वगैरह देखते हो ना, किसी का भी वीडियो आप देखते हो तो होता क्या है, ये देखो एक वीडियो देखा और यहाँ पे सेटिंग पे जाके ये देखो वीडियो क्वालिटी अभी मेरा कितना आ रहा है, डाटा सेवर, आपका यहाँ पे एचडी पे आएगा। तो यहाँ पे वीडियो क्वालिटी पे आपको एक सेटिंग करना है और वीडियो देखते हो इसकी वजह से आपका MB जाता है बहुत ज़्यादा, तो आपको करना क्या होगा, सिंपली आपका प्रोफाइल नीचे रहेगा नहीं तो ऊपर रहेगा, तो इसमें सेटिंग में क्लिक करना होगा। उसके बाद वीडियो क्वालिटी प्रेफरेंस यहाँ पे आपको क्लिक करना होगा। तो यहाँ पे आपको करना क्या होगा, आपका ये शायद ऑटो रहेगा तो आपको ये डाटा सेवर पे कर देना है। मैंने ऑलरेडी डाटा सेवर करके रखा है, तो इस तरह से आपको डाटा सेवर कर देना है। When video quality on mobile networks, ये डाटा सेवर पे ज़रूर रखना है, ठीक है।
उसके बाद आपको बैक कर देना है, फिर से बैक कर देना है और ये हो गया अभी तीसरा सेटिंग। अभी यूट्यूब पे आप कोई भी वीडियो देखो लो क्वालिटी पे, मतलब ठीक ठाक होगा, आपका एमबी इतना ज़्यादा नहीं जाएगा। ये हो गया तीसरा सेटिंग। अब जो चौथा सेटिंग है वो है दोस्तों आपका फेसबुक में। जो आजकल लोग क्या करते हैं, फेसबुक में एक के बाद एक वीडियो देखते रहते हैं। जैसे वीडियो पे जाते हैं, वीडियो पे क्लिक करने के साथ साथ ये देखो, ये देखो एक के बाद एक वीडियो आते रहते हैं, ये देखो, और ये वीडियो ऑटोमेटिकली यहाँ पे प्ले हो रहा है, ये देखो ऑटोमेटिक प्ले हो रहा है। और इसके साथ साथ यहाँ पे वीडियो पे क्या होता है, और हाई क्वालिटी वीडियो चल जाता है और आपका एमबी भी जाता है। तो आपको फेसबुक में आप आके एक सेटिंग बंद करना है। वो क्या करना है, सिंपली आपका प्रोफाइल पे क्लिक करना होगा। प्रोफाइल पे क्लिक कर देने के बाद सिंपली सेटिंग में क्लिक करना होगा। सेटिंग में क्लिक कर देने के साथ साथ इस तरह का बहुत सारे आपके सामने सेटिंग आएगा। तो आपको यहाँ पे थोड़ा नीचे आके प्रेफर, प्रेफरेंसेस करके यहाँ पे नीचे मीडिया करके एक सेटिंग मिलेगा। ध्यान से देख पा रहे हो, तो इसी मीडिया पे आपको क्लिक करना होगा। तो इसी मीडिया पे क्लिक कर देने के साथ साथ वीडियो क्वालिटी ऑप्टिमाइज रहेगा, तो आपको डाटा सेवर जो कि use up to 40% less data by reducing video quality, ये बहुत ही ज़रूरी है। ये वीडियो डाटा सेवर जो है इसको आपको यहाँ से ऑन कर देना होगा। और इसको ऑन कर देने से क्या होगा, आ, आपका एमबी भी बच जाएगा। और यहाँ पे देख पा रहे हो जो कि नेवर ऑटो प्ले वीडियोस, जो वीडियो है ऑटो प्ले हो जाता है, ऑटो प्ले हो जाता है, ऑटो प्ले हो जाता है, इसीलिए आपको ये नेवर ऑटो प्ले वीडियोस को ऑन कर देना है। ये ऑन कर दोगे तो क्या होगा, अभी देखो बैक करता हूँ, उसके बाद बैक करता हूँ। अभी कोई भी फेसबुक में अगर हम जाते हैं, जाने के बाद वीडियो पे जाते हैं तो ऑटोमेटिकली वीडियो प्ले नहीं होगा। ये देखो जो मन करेगा मुझे वही मैं प्ले करूंगा। और जो प्ले करूंगा, प्ले करने के बाद डाटा सेवर, मतलब अगर पहले डाटा सेवर नहीं ऑन किया था तो उसमें अगर ये पाँच मिनट का वीडियो देखते थे तो दो सौ एम बी, डेढ़ सौ एम बी जाता था, लेकिन अभी पचास एम बी, तीस एम बी, बीस एम बी जाएगा। तो ये फेसबुक का बहुत ही ज़रूरी सेटिंग है, आप कर लो। अभी जो पांचवा सेटिंग है वो है दोस्तों बहुत ही ज़रूरी सेटिंग, वो आपके फ़ोन के सेटिंग पे होता है। तो आपको करना क्या होगा, ये पांचवा सेटिंग करने के लिए सिंपली आपके फ़ोन के सेटिंग में जाना होगा। फ़ोन के सेटिंग पे जाके आपको सिंपली यहाँ पे बैटरी करके एक सेटिंग मिलेगा। ध्यान से देखो ये बैटरी इस तरह का, तो अगर आपको यहाँ पे नहीं मिल रहा है तो डायरेक्टली सर्च करो, बैटरी मिल जाएगा। तो बैटरी पे क्लिक करो, उसके बाद यहाँ पे सिंपली सेटिंग पे क्लिक कर दो। सेटिंग पे क्लिक कर देने के बाद turn off mobile data when device is locked. कभी-कभी क्या होता है, इस सेटिंग से मतलब क्या है, मान के चलो हम रात को मोबाइल यूज़ कर रहे हैं, उस टाइम जो हमारा डाटा है डाटा ऑन करके हम छोड़ देते हैं, तो क्या होता है सारा रात जो बैकग्राउंड है ना, बैकग्राउंड में डाटा खत्म होते रहते हैं, जिसकी वजह से हमारा सुबह उठ के देखते हैं अरे फिफ्टी परसेंट यूज़ हो गया, हम यूज़ ही नहीं किया। तो ये होता क्या है, इसको आप ऑन करो, टर्न ऑफ mobile data आपका ये नेवर रहता है। Turn off mobile data when device is locked, मतलब हमारे डिवाइस जब लॉक हो जाता है उसके बाद आपको ऑटोमेटिकली आप फाइव मिनट पे कर दो। अगर आप सो भी गए हो, डाटा ऑफ करने के लिए भूल भी गए हो, तो turn off mobile data when device is locked क्या होगा, आपका मोबाइल का डाटा ऑटोमेटिकली ऑफ हो जाएगा। ये बहुत ही ज़रूरी सेटिंग है भाई, ये सेटिंग करो ही करो। ये पांचवा सेटिंग है। अभी मैं आखिरी सेटिंग जो बता रहा हूँ वो है बहुत, बहुत दोस्तों बहुत ज़रूरी सेटिंग। और ये सेटिंग करने के लिए आपके फ़ोन में मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में एक ऐप का लिंक दे दिया, इस ऐप को आप यहाँ से इंस्टॉल कर सकते हो।
तो ये जो ऐप है, इस ऐप को इंस्टॉल कर लेना। आपको इस ऐप को इंस्टॉल करने के बाद I agree पे क्लिक कर देना होगा। उसके बाद इस ऐप से होता क्या है पहले समझ लो। ये ऐप क्या होता है, कभी-कभी मान के चलो आप गेम खेल रहे हो, कोई फ्री फायर खेल रहे हो या पबजी खेल रहे हो, उस टाइम कोई थर्ड पार्टी ऐप का जैसे व्हाट्सअप का मैसेज बोलो या कोई ऐसे बैकग्राउंड में डाटा वो आ जाता है। लेकिन इस ऐप से क्या होता है, आप किसी भी ऐप का जो है नेट बंद कर सकते हो। कैसे, जैसे कि यहाँ पे देख पा रहे हो, जो कि यहाँ पे मैं यहाँ पे यहाँ पे ओके कर दो, ओके ओके कर दो, उसके बाद यहाँ पे दोनों ओके कर दो। तो यहाँ पे मान के चलो मैं अभी बटले ग्राउंड्स इंडिया जो कि फ्री फायर खेलूँगा, तो इस मैं चाहता हूँ कि फ्री फायर के समय मुझे किसी थर्ड पार्टी जो ऐप है उसमें नेट ना रहे। तो मैं क्या करता हूँ, सबसे पहले व्हाट्सअप सिलेक्ट करता हूँ। व्हाट्सअप पे आया, ये देखो व्हाट्सअप पे आया, व्हाट्सअप का नेट बंद कर देता हूँ, दोनों का नेट बंद कर दिया। उसके बाद मैं चाहता हूँ यूट्यूब का नेट भी बंद कर देता हूँ, बैकग्राउंड में नहीं चलेगा। ये देखो यूट्यूब का भी नेट बंद कर दिया। उसके बाद मैं चाहता हूँ फेसबुक का भी नेट नहीं चलाऊँगा, तो फेसबुक का भी नेट बंद कर दिया। अभी देखो मैं यहाँ पे दिखाता हूँ, जैसे मैं यूट्यूब का नेट बंद कर दिया, अभी यूट्यूब पे आया, अभी भी लोडिंग ही हो रहा है, ठीक है। तो आप जो है कैसे ये कर सकते हो, तो इस ऐप का लिंक मैं वीडियो डिस्क्रिप्शन में दे दिया, आप एक बार इस ऐप को इंस्टॉल कर लो। उसके बाद आपको जब लगे कि आपको हाँ आपने फ्री फायर गेम खेल लिया, गेम खेल लिया, उसके बाद आपको यहाँ से डायरेक्टली सर्च करो, जो जो आपने हटाया था तो इसको बंद कर दो, उसके बाद नेट ठीक हो जाएगा। उसके बाद मैं यूट्यूब सर्च करता हूँ, यूट्यूब सर्च करने के साथ साथ ये देखो यूट्यूब का भी नेट ऑन कर दिया। उसके बाद मैं फेसबुक का नेट ऑन कर लेता हूँ, ये देखो फेसबुक का भी नेट ऑन कर लिया। तो अभी मैं यूट्यूब पे जाता हूँ और जो रिफ्रेश नहीं होता रहा, अभी देखो रिफ्रेश हो जाएगा, ये देखो रिफ्रेश हो गया, ठीक है। अभी यूट्यूब का कोई भी वीडियो भी चल रहा है, ये देखो, ये देखो, ये देखो, कोई भी वीडियो चल रहा है, ठीक है।
बट इनका न्यूज़ कंटेंट आया क्यों वो मैं जानना चाहता हूं। तो यहाँ पॉपुलर प्रॉब्लम क्या है?
तो इसी तरह से जो है इस ऐप को भी इंस्टॉल कर लो, ये ऐप भी आपका नेट बचाएगा।
तो दोस्तों जैसे कि अभी मैंने आपको लाइव टू लाइव दिखाया, बिल्कुल इसी तरह से आप भी आपके फोन में यही सेटिंग कर सकते हो। उसके बाद ये कुछ सेटिंग करने के बाद आपका फोन में देखना 100% है, जो पहले एमबी खर्चा होता था उसके बाद अभी 50% कम हो जाएगा। अगर उससे पहले जो भी एमबी खर्चा होता था उसके बाद ये सेटिंग, ये सब सेटिंग करने के बाद बहुत ज्यादा आपको इफेक्ट देखने को मिल जाएगा। तो अगर दोस्तों आपको ये वीडियो पसंद आया और वीडियो से थोड़ा भी हेल्पफुल लगा तो प्लीज दोस्तों वीडियो को लाइक कर देना और हो सके तो इस वीडियो को आगे तक सबको शेयर कर देना। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही, फिर मिलेंगे दोस्तों आपसे अगले दिन अगली वीडियो में। तब तक के लिए दोस्तों खुश रहो, जय हिंद।